Hi everyone, स्वागत है एक और नए वीडियो पे। तो गाइस यार सबसे पहले सभी भाइयों लोग को हमारे तरफ से हैप्पी होली इन एडवांस। तो गाइस यार हमारे पास बहुत दिनों से ऐसा कमेंट आ रहा था, पर्सनली मैसेज भी आ रहा था कि हम अपना होली पे एक सेटअप लेना चाहते हैं जिस सेटअप में चार टॉप हो और दो Dual Bass हो और वो सेटअप फुल आहूजा का सेटअप होना चाहिए। तो गाइस यार आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट इस सेटअप के बारे में बताने वाला हूँ कि कितने वाटेज का आप लोग को टॉप लेना चाहिए, कौन सा आप लोग को एम्पलीफायर लेना चाहिए टॉप को चलाने के लिए, और कितने वाटेज का आप लोग को Dual Bass लेना चाहिए बेस को चलाने के लिए, कौन सा सही एम्पलीफायर रहेगा ताकि आप लोग को हैवी पंच और हैवी वाइब्रेशन सुनने को मिल जाए। साथ ही गाइस आप लोग को कौन सा जनरेटर लेना चाहिए इस सेटअप को चलाने के लिए, कौन सा आप लोग को मिक्सर लेना चाहिए, सब कुछ आप लोग को इस वीडियो में फुल जानकारी फुल स्पेसिफिकेशन देने वाला हूं। और साथ ही गाइस आप लोग को इसका ऑपरेटिंग कनेक्शन भी बताएंगे कि कैसे आप लोग को इसको ऑपरेट करना है, और गाइस आप लोग को इस सेटअप को लेने में कितना प्राइस लगने वाला है वो आप लोग को वीडियो को लास्ट में बताएंगे। तो गाइस यार ये वीडियो काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं P S Dj vlog no.1। अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सिंपली गाइस यहाँ पर Holi Special Ahuja DJ setup के बारे में बात करने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले आहूजा का पीए स्पीकर सिस्टम लिए हैं जिसका मॉडल नंबर आप लोग को एस पी एक्स बारह सौ दस देखने को मिल जाएगा। इसके पावर रेटिंग के बारे में बात करेंगे तो इस टॉप का पावर रेटिंग आप लोग को एक हज़ार वाटेज आरमेक्स में देखने को मिल जाएगा और इसका दो हज़ार वाटेज इसका प्रोग्रामिंग पावर देखने को मिल जाएगा। इसके फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में बात करेंगे तो इस टॉप का फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को पैंतीस से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी आप लोगों को लाउडनेस आवाज़ दूर तक सुनने को मिल जाएगा। इसके नॉमिनल इंपिडेंस के बारे में बात करेंगे तो एक टॉप का आप लोग को इंपिडेंस फोरम देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस इसके नेट वेट के बारे में बात करेंगे तो एक टॉप का वजन आप लोग को उनहत्तर पॉइंट अस्सी के जी देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यार काफ़ी ये हैवी वजन वाला टॉप हो जाता है, जो कि कंपनी का फिटिंग टॉप होता है, जो कि हज़ार वाट जो का होता है और काफ़ी आप लोग को लाउडनेस आवाज़, ये टॉप आप लोग को लाइफ टाइम तक चलने वाला टॉप है। इस टॉप में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है क्योंकि ये कंपनी का फिटिंग टॉप होता है। तो मार्केट से जो आप लोग टॉप फिटिंग कराते हैं उसके मुकाबले ये काफ़ी बेस्ट बजता है। चलिए गाइस अब हम बात कर लेते हैं इस टॉप का अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो गाइस यार इस टॉप का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइस दो चार पाँच हज़ार ऊपर और नीचे देखने को मिले, तो आप लोग वहाँ पे अपना मैनेज कीजिएगा। तो गाइस यहाँ पर हम चार टॉप लेने वाले हैं, तो आप लोग चार टॉप का प्राइस अपने हिसाब से कैलकुलेशन कर लीजिएगा। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं कि Dual Bass के बारे में। जैसा कि भाई लोग ने कमेंट कर रहे थे कि हमें Dual Bass भी चाहिए, तो गाइस यहाँ पर आहूजा का पीए सबवूफर सिस्टम लिए हैं जिसका मॉडल नंबर आप लोग को एस डब्ल्यू एक्स 2600 देखने को मिल जाएगा। इसके पावर रेटिंग के बारे में बात करेंगे तो एक डुअल बेस का पावर रेटिंग आप लोग को 2600 वाटेज आर्मिक्स देखने को मिल जाएगा और 5200 वाटेज इसका प्रोग्रामिंग वाट देखने को मिल जाता है। यानी प्रोग्रामिंग वाट का मतलब यही होता है कि आपका 2600 वाटेज का डुअल बेस है, कभी आप लोग इसे कंपटीशन में आप लोग 3000, 3500 वाटेज, 4000 वाटेज पर भी बजिएगा तो आपका डुअल बेस इजीली नहीं जलेगा, चलता रहेगा और हेवी पंच और हेवी वाइब्रेशन निकालेगा तो आप लोग को कंपटीशन में काफ़ी ये तगड़ा बेस देने वाला है, क्योंकि इसका प्रोग्रामिंग पावर डबल देखने को मिल रहा है। तो आप लोग को ये डुअल बेस और ना आपका टॉप जलेगा और ना ही आपका बेस जलेगा, क्योंकि इसका डबल प्रोग्रामिंग पावर देखने को मिल जाता है। इस बेस के फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में बात करेंगे तो इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को 35 से 200 वाटर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये लो फ्रीक्वेंसी वाला बेस है और फ्रंट बेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस आप लोग को सामने से ही इसका हेवी पंच और हेवी वाइब्रेशन सुनने को मिल जाएगा। इसके नॉमिनल इंपिडेंस के बारे में बात करेंगे तो इस डुअल बेस का नॉमिनल इंपिडेंस आप लोग को 4 ओम देखने को मिल जाएगा। साथ ही गाइस हम बात करेंगे इस बेस का नेट वेट के बारे में तो गाइस इस बेस का वजन आप लोग को 105 केजी देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी ये हेवी वजन वाला डुअल बेस हो जाता है। इस बेस को कहीं भी ले जाने के लिए आप लोग को हेवी आदमी का जरूरत पड़ेगा, जो कि दो आदमी इस बेस को कहीं भी ले जा सकते हैं। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं इस बेस के अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो गाइस यार इस बेस का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को उनहत्तर हज़ार सात सौ तीस रुपया देखने को मिल जाएगा, जो कि हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइस दो चार पाँच हज़ार ऊपर और नीचे भी देखने को मिले, तो आप लोग वहाँ पे अपना मैनेज कीजिएगा। तो गाइस यार इस टाइप की हमें दो डुअल बेस लेना है तो आप लोग इस टाइप से अपना कैलकुलेशन कर लीजिएगा कि दो डुअल बेस को लेने में हमें कितना प्राइस पड़ने वाला है। ऐसे दोस्तों आप लोगों को सारा का एक कैलकुलेट करके टोटल प्राइस हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे कि कितना इस सेटअप को लेने में आप लोग को प्राइस लगने वाला है। दोस्तों यहाँ पर टॉप और यहाँ पर डुअल बेस मेरा कंप्लीट हो गया। अब गाइस हम बात करेंगे कि टॉप को चलाने के लिए हमें यहाँ पर एक एम्पलीफायर लेना चाहिए और बेस को चलाने के लिए एक हमें हैवी क्वालिटी का एम्पलीफायर लेना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे टॉप के लिए कौन सा एम्पलीफायर लेना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर हम टॉप के लिए आहूजा का डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर लिए हैं, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को एल एक्स पैंतालीस सौ देखने को मिल जाएगा, जो कि आहूजा की तरफ से चार हज़ार पाँच सौ वाटेज का एल एक्स मॉडल का काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर होता है, जो कि दो चैनल में देखने को मिल जाता है और काफ़ी टिकाऊ एम्पलीफायर होता है। बहुत सारे मार्केट में डीजे वाले भाई लोग इस एम्पलीफायर को यूज करते हैं। चलिए गाइस हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट के बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का पावर आउटपुट आप लोग को एट ओम पे हज़ार वाटेज पर चैनल देखने को मिल जाएगा और फोर ओम पे पंद्रह सौ पचास वाटेज पर चैनल देखने को मिल जाएगा और टू ओम पे बाईस सौ पचास वाटेज पर चैनल देखने को मिल जाएगा। इसके फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के बारे में बात करेंगे तो इस एम्पलीफायर का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग को बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिलेगा, जो कि टॉप से काफ़ी मिलता जुलता ये फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स है। तो काफ़ी ये टॉप को बेहतरीन तरीके से चलाएगा और काफ़ी आप लोग को लाउडनेस आवाज़ इस एम्पलीफायर के द्वारा सुनने को मिलेगा। आवाज़ फटने का कोई भी चांस आप लोग को नहीं रहेगा। इसमें आप लोग को लो पास फिल्टर देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग इस पर कभी बेस भी चलाते हैं तो आप लोग 80 और 120 का लो पास फिल्टर देखने को मिल जाता है और लो कट का फिल्टर भी देखने को मिल जाता है। इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर के बारे में बात करेंगे तो इसका डंपिंग फैक्टर आप लोग को 400 देखने को मिल जाएगा, जो कि टॉप के लिए काफ़ी बेहतरीन होता है कि 400 डंपिंग फैक्टर है तो काफ़ी आप लोग को टॉप बेहतरीन तरीके से बजाएगा। इस एम्पलीफायर के नेट वेट के बारे में बात करेंगे तो इसका नेट वेट आप लोग को साढ़े छत्तीस के जी देखने को मिल जाएगा, जो कि इसके अंदर आप लोग को हेवी ट्रांसफार्मर राउटरी वाला यूज किया गया है, तो काफ़ी आप लोग को हेवी आउटपुट आहूजा की तरफ से देखने को मिल जाएगा इस एम्पलीफायर से। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो गाइस यार इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाता है हमारे मार्केट में। हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइस दो चार हज़ार ऊपर और नीचे देखने को मिले, तो आप लोग वहाँ पर अपना मैनेज कीजिएगा, क्योंकि गाइस हर मार्केट में हर एरिया में हर चीज़ का प्राइस अलग अलग देखने को मिलता है। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं कि बेस को चलाने के लिए कौन सा एम्पलीफायर लेना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर बेस को चलाने के लिए आहूजा का एम्पलीफायर हम यूज नहीं करने वाले हैं, क्योंकि बेस को चलाने के लिए हमें एक हैवी क्वालिटी का एम्पलीफायर चाहिए और ज़्यादा डंपिंग फैक्टर वाला एम्पलीफायर चाहिए। तो गाइस यहाँ पर हम बेस को चलाने के लिए nx audio का M T proton dual channel power amplifier use करने वाले हैं, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को एम टी अठारह जीरो वन है, जो कि मार्च में ही ये मॉडल लॉन्च हो गया है। चलिए गाइस हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट के बारे में। तो इसका पावर आउटपुट आप लोग को टू पे तैंतीस सौ वाट पर चैनल देखने को मिल जाएगा और फोर ओम पे साढ़े चौबीस सौ वाट पर चैनल देखने को मिल जाएगा और एट ओम पे साढ़े अठारह सौ वाट पर चैनल देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आप लोग को बता दूं कि ये nx audio का एम टी अठारह जीरो वन एम्पलीफायर है, जो कि हाल ही में 2022 में ये एम्पलीफायर लॉन्च हुआ है और काफ़ी ये बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर है, जो कि कंपनी दावा ठोकी थी कि यहाँ पर मार्च में ये एम्पलीफायर लॉन्च कर दिया जाएगा। तो गाइस ये एम्पलीफायर मार्च में लॉन्च हो चुका है। चलिए गाइस हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर के बारे में। तो गाइस इस एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर आप लोग को बारह सौ देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेहतरीन क्वालिटी का आप लोग को डंपिंग फैक्टर देखने को मिल जाता है। गाइस आप लोग को बता दूं कि जो भी एम्पलीफायर अगर आप लोग बेस चलाने के लिए ले रहे हैं तो जिस एम्पलीफायर का ज़्यादा डंपिंग फैक्टर रहेगा उसी एम्पलीफायर में आप लोग को ज़्यादा बेस सुनने को मिलेगा। चलिए गाइस हम बात करते हैं इसके नेट वेट के बारे में। तो गाइस इसका नेट वेट आप लोग को चौवालीस के जी अप्रोक्स देखने को मिल जाएगा। गाइस यहाँ पर आप लोग को बता दूं कि ये एम्पलीफायर आप लोग को क्लास डी में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ये बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर होता है। चलिए गाइस हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस के बारे में कि एम्पलीफायर लॉन्च हुआ है तो कितने मार्केट में हमें अप्रोक्स प्राइस देखने को मिल जाएगा। तो गाइस इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को साठ हज़ार से पैंसठ हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइस दो चार हज़ार ऊपर और नीचे देखने को मिल जाए। गाइस आप लोग बता दूं कि एम्पलीफायर अभी लॉन्च हुआ है तो इसका प्राइस कम और बेसी हर मार्केट में देखने को अलग अलग मिल सकता है। तो चलिए गाइस हम बात करते हैं कि इस सेटअप को चलाने के लिए हमें एक बेस्ट क्वालिटी का ऑडियो मिक्सर लेना होगा। तो गाइस यहाँ पर आहूजा का ऑडियो मिक्सर लिए हैं जिसका मॉडल नंबर आप लोग को ए एम एक्स नौ सौ बारह डी पी देखने को मिल जाएगा, जो कि ये नौ चैनल का ऑडियो मिक्सर है। काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का आहूजा की तरफ से ये ऑडियो मिक्सर होता है। इसका अप्रोक्स प्राइस के बारे में बात करेंगे तो इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को दस हज़ार से चौदह हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइस अलग अलग देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर नौ चैनल का रिकमेंड आप लोग को इसलिए किया हूँ क्योंकि अगर गाइस आप लोग कभी लाइव प्रोग्राम भी करेंगे तो इजीली आसान तरीके से अपने गांव देहात में लाइव प्रोग्राम कर सकते हैं। आप लोग को कभी कभी लाइव प्रोग्राम भी मिल जाएगा या कभी कभी डीजे प्रोग्राम भी मिल जाएगा। तो इसलिए मेरा सजेशन है कि आप लोग थ्री चैनल का मिक्सर मत लीजिए, आप लोग न्यू सेटअप ले रहे हैं तो नौ चैनल या बारह चैनल का मिक्सर लीजिए, ताकि आप लोग को कभी लाइव प्रोग्राम का भी ऑफर मिले तो आप लोग गाँव देहात में कर सकते हैं। चलिए गाइस हम बात करते हैं कि इस सेटअप को चलाने के लिए एक हमें हैवी क्वालिटी का जनरेटर भी लेना पड़ेगा। तो गाइस यहाँ पर हम हैवी क्वालिटी का जनरेटर लिए हैं, जो कि आप लोग विधाता का या आप लोग भारत का या आप लोग किर्लोस्कर का या कोई और भी ब्रांड का आप लोग जनरेटर ले सकते हैं, जो कि बारह के वी ए का आप लोग को जनरेटर लेना होगा। तो गाइस इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को पचहत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि बारह के वी ए का जनरेटर इजीली मिल जाएगा। हो सकता है कि इसका भी प्राइस आपके मार्केट में कम और ज़्यादा देखने को मिले। चलिए गाइस हम बात करते हैं कि इस सेटअप को पूरे पावर को कंट्रोल करने के लिए हमें एक हैवी क्वालिटी का स्टेबलाइजर लेना पड़ेगा। तो गाइस यहाँ पर स्टेबलाइजर आप लोग को दस के वी ए का ले लेना है, जो कि आप लोग मार्केट से भी बाई कर सकते हैं या अपने नज़दीकी मिस्त्री से भी बनवा सकते हैं, जिसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को अठारह हज़ार से बीस हज़ार के बीच में लगने वाला है। तो गाइस यहाँ पर जैसा कि इस भाई लोग ने कमेंट किया तो टोटल यहाँ पर मेरा चीज़ कंप्लीट हो गया। अब गाइस हम बात करते हैं पार लाइट के बारे में। तो गाइस यहाँ पर पार लाइट भी आप लोग ले सकते हैं, जो कि बाइसन का ले सकते हैं, बिग डीपर का ले सकते हैं, सोवा का ले सकते हैं या कोई और भी ईटीसी ब्रांड का कंपनी का ले सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर बाइसन का अगर आप लोग पार लाइट लेते हैं तो मिनिमम आप लोग को पार लाइट एक बारह सौ का भी आता है, पंद्रह सौ का भी आता है और बाईस सौ और पच्चीस सौ का भी आता है। तो गाइस आप लोग को रिकमेंड करेंगे कि आप लोग दो हज़ार से ऊपर का पार लाइट लीजिए ताकि आपके लिए काफ़ी बेस्ट हो। तो गाइस यहाँ पर छः पार लाइट लीजिएगा तो छः पार लाइट अगर आप लोग बाईस सौ का लेते हैं तो वहाँ पर आप लोग को तेरह हज़ार सात सौ रुपया के बीच में छः पार लाइट इजीली हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर जैसा आप लोग को कमेंट था लगभग सारा चीज़ यहाँ पर कंप्लीट एक सेटअप में हो गया। चलिए गाइस हम बात करते हैं कि इस सेटअप को कैसे ऑपरेट करेंगे, यानी किस वाले में फाइव पे टॉप चलाएंगे, कैसे चलाएंगे और बेस को कैसे कनेक्शन करना है। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे टॉप के बारे में। तो गाइस यहाँ पर आहूजा का जो मेरा हज़ार वाटेज का एक टॉप है जिसका इंपिडेंस आप लोग को फोर ओम देखने को मिल जा रहा है। तो जब दो टॉप को पैरेलल में कनेक्शन कीजिएगा तो फोर ओम से हो जाएगा टू ओम और उसका वाटेज आप लोग को हज़ार दूनी दो हज़ार वाटेज हो जा रहा है। तो एक चैनल पे आप लोग को टू ओम पे जो एम्पलीफायर है दे रहा है बाईस सौ पचास वाटेज। तो गाइस यहाँ पर अढ़ाई सौ वाटेज एम्पलीफायर का ज़्यादा हो रहा है तो काफ़ी बेस्ट है कि टू ओम पे एम्पलीफायर पे ज़्यादा लोड होता है। तो अगर आप लोग का टू ओम पे दो सौ और तीन सौ वाटेज ज़्यादा रहेगा तो आप लोग को स्पीकर खुल कर बजेगा और आपका स्पीकर भी नहीं जलेगा। क्यों नहीं जलेगा? क्योंकि आपका स्पीकर पीक पावर प्रोग्रामिंग वाला आपका स्पीकर है। तो गाइस इसका सिंपल सा कनेक्शन है कि एक चैनल पे दो टॉप को लगा देना है, जो कि टू पे 2000 वाटेज का लोड हो रहा है और आपका एम्पलीफायर साढ़े बाईस सौ वाटेज दे रहा है। तो इजीली ना आपके एम्पलीफायर में प्रॉब्लम होगा और ना ही आपके टॉप में कोई प्रॉब्लम होगा, बिल्कुल नहीं खुलकर बजेगा, इसमें प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। तो इसका सिंपल सा कनेक्शन है कि एक चैनल पे दो टॉप और दूसरे चैनल पे दो टॉप, जो कि एल एक्स पैंतालीस सौ वाटेज के एम्पलीफायर पे चार टॉप चला सकते हैं, जो कि हज़ार हज़ार वाटेज का कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। लाइफ टाइम तक चलेगा, ना आपका स्पीकर कटेगा और ना ही आपके एम्पलीफायर में प्रॉब्लम होगा। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं कि बेस को कनेक्शन कैसे करेंगे nx audio जो एम टी अठारह जीरो वन एम्पलीफायर है उस पर। तो गाइस यहाँ पर मेरा जो एम्पलीफायर है फोर ओम पे दे रहा है चौबीस सौ पचास वाटेज। तो गाइस यहाँ पर मेरा जो डुअल बेस भी है जो कि फोर ओम इम्पिडेंस का है और उसका आप लोग को एक डुअल बेस का वाटेज छब्बीस सौ वाटेज देखने को मिल जा रहा है। तो गाइस यहाँ पर मेरा जो एम्पलीफायर है डेढ़ सौ वाटेज इसका कम हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि nx audio का जो एम्पलीफायर है काफ़ी आप लोग को हैवी एम्पलीफायर है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होता है। तो गाइस इसका सिंपल सा कनेक्शन है कि आप लोग को छब्बीस सौ वाटेज का आपका बेस हो रहा है जो कि डुअल बेस है और उसका इंपिडेंस फोर ओम हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर फोर ओम पे साढ़े चौबीस सौ वाटेज ये निकाल कर दे दे रहा है। तो एक चैनल पे एक डुअल बेस और दूसरे चैनल पे दूसरा डुअल बेस लगा दीजिए, आप लोग का डेढ़ सौ वाटेज कम हो रहा है तो ये एम्पलीफायर काफ़ी है अधिक लोड लेता है और आप लोग को मैनेज कर देगा और काफ़ी ये हैवी पंच और हैवी वाइब्रेशन निकाल कर दे देगा, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। गाइस आप लोग को बता दूं कि जो nx audio का अठारह जीरो वन एम्पलीफायर है ये हाल ही में लॉन्च हुआ है, कंपनी या मार्च में 2022 में लॉन्च किया, तो हो सकता है कि आपके मार्केट में ये एम्पलीफायर अभी तक पहुंचा नहीं हो, तो आप लोग किसी दूसरे मार्केट से इस एम्पलीफायर को बाई कर सकते हैं या इसके जगह पे कोई और भी एम्पलीफायर ले सकते हैं। बट गाइस आप लोग को सजेशन दूंगा हजार डंपिंग फैक्टर वाले कोई भी एम्पलीफायर ले सकते हैं और आप लोग को फोरम पे चौबीस सौ से पच्चीस सौ वाटेज वो एम्पलीफायर निकाल कर देना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर आप लोग सारा कनेक्शन समझ गए कि कैसे आप लोग को टॉप का कनेक्शन करना है और कैसे आप लोग को बेस का कनेक्शन करना है। चलिए गाइस अब हम बात कर लेते हैं कि इस सेटअप को लेने में हमें कितना खर्च आने वाला है। तो गाइस इस सेटअप को टोटल प्राइस आप लोग को लगने वाला है चार लाख अस्सी हज़ार रुपया के बीच में आप लोग इस सेटअप को ले सकते हैं, जो कि फुली आहूजा का ये कंप्लीट सेटअप है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। आप लोग इसे लाइफ टाइम तक चला सकते हैं, आप लोग इसे दस बारह साल भी चलाइएगा तो कोई भी इसमें फॉल्ट देखने को नहीं मिलेगा। ये कंपनी का टोटल ब्रांड ये सेटअप है। तो गाइस आपके लिए काफ़ी बेहतरीन नंबर वन क्वालिटी का सेटअप होने वाला है। दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटेड कोई भी सवाल है आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका आंसर अगले वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।